हाय गाइज, कैसे हैं आप सभी। आशा करते हैं कि आप अच्छे होंगे और इस समय आप पढ़ाई लिखाई अच्छे से कर रहे होंगे और तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। तो गाइज, आज कॉन्स्टिट्यूशंस के सीरीज में हम लेकर आए हैं शासन से संबंधित चीज़ें, शासन से संबंधित वीडियो जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट साबित होगा। तो चलिए गाइज देखते हैं हम शासन। देखिएगा शासन में क्या है। अगर हम भारतीय शासन की बात करें कि कॉन्स्टिट्यूशन ने किस तरीके से भारतीय शासन को डिवाइड किया है, तो देखिएगा यहाँ पर जो शासन व्यवस्था है भारत की वो दो तरीके से होती है। एक तो संघ है और दूसरा राज्य है। संघ क्या है, केंद्र है, और राज्य जो हमारे राज्य हैं। तो देखिए संघ जो है वो भाग पाँच में है और राज्य जो है वो भाग छः में है। वैसे संघ से संबंधित चीज़ें ज़्यादातर हम आपको पढ़ा चुके हैं पिछले वीडियो में। तो गाइस देखिएगा संघ में क्या है, अनुच्छेद बावन से एक सौ इक्यावन तक होता है। तो बावन में आपको हम राष्ट्रपति पढ़ा चुके हैं, विधायिका भी पढ़ा चुके हैं और कार्यपालिका के से संबंधित वीडियो भी आपको बना चुके हैं। तो गाइज आप हमारे पिछले वीडियो को ज़रूर देख लें, इस वीडियो को देखने से पहले या इस वीडियो को देखने के बाद उन वीडियो को देख लें, जिससे कि आपकी जानकारी और अधिक बढ़ जाए और आपसे जो भी इससे संबंधित कॉन्स्टिट्यूशन से संबंधित जो भी क्वेश्चन पूछे जाएँ वो आप अच्छे से कर पाएँ। तो गाइस देखिएगा यहाँ पर संघ संघ से संबंधित देखिए विधायिका पढ़ा चुके हैं, कार्यपालिका पढ़ा चुके हैं, न्यायपालिका की भी बात कर चुके हैं। लेकिन अब देखिएगा यहाँ पर राज्य जो है, राज्य का एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस तक है, जो कि भाग छः में आता है। तो यहाँ देखिएगा अगर हम दो भागों में डिवाइड करेंगे, कार्यपालिका में क्या क्या आता है, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिपरिषद और महान्यायवादी। ये आपके केंद्र में है यानी संघ में है, संघ में ही है। उसके बाद अगर राज्य की बात करेंगे तो राज्य की कार्यपालिका में आपका है, देखिए राज्यपाल आते हैं, मुख्यमंत्री आते हैं किसी भी स्टेट के, उसकी मंत्रिपरिषद आती है और उसके महाधिवक्ता आते हैं। देखिए तो राज्यपाल राज्य के अकॉर्डिंग और यहाँ पर राष्ट्रपति, दोनों के अगर देखे जाएं वो तो एक तरीके से एक दो, दोनों को एक दूसरे से कोरिलेट करके आप अच्छे से पढ़ सकते हैं और उनकी शक्तियों वगैरह को भी जान सकते हैं, लगभग लगभग एक सी हैं कुछ शक्तियों को छोड़कर। उसके बाद गाइस उपराष्ट्रपति के संघ में होता है, लेकिन राज्य में उपराष्ट्रपति का कोई पद नहीं होता, मतलब उपराज्यपाल का कोई पद नहीं होता है। उसके बाद देखिए यहाँ पर प्रधानमंत्री होता है जो प्रत्यक्ष रूप से मतलब लोकसभा द्वारा चुना जाता है, और यहाँ पर विधानसभा का जो चुनाव होता है उससे विधान परिषद, विधानसभा के जो दल का नेता होता है किसी भी दल का, वो मुख्यमंत्री बनता है। तो इस तरीके से यहाँ पर ये मुख्यमंत्री का पद हो गया, यहाँ प्रधानमंत्री का पद हो गया। मंत्रिपरिषद यहाँ पर भी होती है, मंत्रिपरिषद राज्य में भी होती है। यहाँ महान्यायवादी का पद होता है जो कि एक बहुत आप ऐसे समझ लीजिए कि सरकारी वकील, ठीक है, तो केंद्र में भी एक होता है, उसे महान्यायवादी कहते हैं, जबकि यहाँ पर अपने स्टेट में उसे क्या कहते हैं, महाधिवक्ता कहते हैं। तो आप इसके अकॉर्डिंग इसे कोरिलेट कर दीजिए, आपको ऑटोमेटिकली शासन व्यवस्था समझ में आने लगेगी, केंद्र की शासन व्यवस्था क्या है और राज्य की शासन व्यवस्था क्या है और किस तरीके से राज्य में कौन-कौन से संवैधानिक पद हैं और यहाँ पर कौन-कौन से संवैधानिक पद हैं, दोनों को आप कोरिलेट करके पढ़िएगा, अच्छे से समझ में आएगा गाइज। उसके बाद देखिए राज्य का विधानमंडल। देखिए जिस तरीके से हमने केंद्र का या संघ का हमने सदन पढ़ा था, संसद पढ़ा था, ठीक है, सेम कंडीशन यहाँ पर है। देखिए वहाँ पर क्या होता था, राज्यसभा होती थी, यहाँ पर विधान परिषद होती है, ठीक है, वहाँ पर लोकसभा थी, यहाँ विधानसभा है, वहाँ पर राष्ट्रपति होते थे, यहाँ पर राज्यपाल हैं। देखिए वहाँ पर राज्यसभा को उच्च सदन कहते थे, द्वितीय सदन कहते थे, स्थायी सदन कहते थे, अप्रत्यक्ष सदन कहते थे। तो वहाँ पर किसे कहते थे, राज्यसभा को कहते थे, जबकि स्टेट में सेम वही कंडीशन किसके साथ है, विधान परिषद के साथ है। ऐसे ही गाइज यहाँ पर देखिएगा, वहाँ पर लोकसभा को विधानसभा से रिलेट कर दीजिए। अगर आपको रिलेट करेंगे, देखिए वो निम्न सदन होता था, प्रथम सदन, अस्थायी सदन और प्रत्यक्ष सदन किसे कहते हैं, लोकसभा को कहते हैं। तो राज्य के विधानमंडल की बात करेंगे तो राज्य में किसे कहते हैं, विधानसभा को कहते हैं गाइज, ठीक है। उसके बाद गाइज देखिएगा, राज्यपाल जो होता है किसी भी स्टेट में आपका केंद्र का प्रतिनिधि होता है, ये आपको ध्यान रखना है, केंद्र सरकार का प्रतिनिधि है, क्योंकि हमारे यहाँ पर केंद्र राज्य जो है, किसी भी राज्य का राज्य जो होता है किसके अधीन होता है, केंद्र सरकार के अधीन होता है। और तो वहाँ पर एक राज्य मतलब केंद्र का एक प्रतिनिधि रखना जरूरी था, तो राज्यपाल क्या होता है, वो केंद्र का प्रतिनिधि होता है किसी भी राज्य में। और राज्य की कार्यपालिका का कौन होता है, प्रधान होता है, ये आपको ध्यान रखना है। केंद्र में कौन होता है, केंद्र में कार्यपालिका का प्रधान कौन होता है, राष्ट्रपति होता है, जबकि राज्य में कार्यपालिका का प्रधान कौन होता है, राज्यपाल। उसके बाद गाइस देखते हैं अनुच्छेद एक सौ तिरपन के अंतर्गत जो है वो राज्यों में राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है। ये आपको ध्यान रखना है कई बार कि किसी भी स्टेट में राज्यपाल की नियुक्ति कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत होगी, तो आपको ध्यान रखना है अनुच्छेद एक सौ तिरपन के अंतर्गत राज्यों में राज्यपाल की नियुक्ति की जाएगी। उसके बाद अनुच्छेद एक सौ चौवन है। अनुच्छेद एक सौ चौवन क्या कहता है, राज्य की कार्यपालिका की शक्ति किसमें निहित होगी, राज्यपाल में निहित होगी। जबकि केंद्र सरकार की शक्ति किसमें निहित होती है या संघ सरकार की नियुक्ति किसमें निहित होती है, वो राष्ट्रपति में निहित होती है। जबकि यहाँ पर राज्य में किसमें निहित होगी, राज्यपाल में निहित होगी। तो गाइज राज्यपाल और राष्ट्रपति को आप कोरिलेट कर दें, बहुत अच्छे से समझ में आएगा। इसी तरीके से प्रधानमंत्री को मुख्यमंत्री के साथ कोरिलेट करें, बिल्कुल समझ में आएगा। मंत्रिपरिषद को मंत्रिपरिषद से कोरिलेट कीजिए, महान्यायवादी को महाधिवक्ता से कोरिलेट कर दीजिए, ऑटोमेटिकली आपको सारे के सारी चीज़ें समझ में आने लगेंगी। यहाँ पर ज़्यादा आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, उनसे रिलेटेड बस अनुच्छेद बदल जाएंगे, बाकी सारे का सारा सिस्टम वैसा ही है कुछ चीज़ों को छोड़कर। तो इस तरीके से गाइज ये चीज़ हमारी जो शासन व्यवस्था है कि केंद्र में कैसे चलती है और राज्य में कैसे चलती है उसके बारे में है। उसके बाद गाइज आते हैं जैसे अनुच्छेद एक सौ तिरपन है, वो राज्य में राज्यपाल की नियुक्ति की बात करता है। जब अनुच्छेद बावन क्या करता है, अनुच्छेद बावन राष्ट्रपति की बात करता है। अब देखिएगा राज्य की कार्यपालिका, राज्य की कार्यपालिका को थोड़ा सा अगर हम उससे कोरिलेट करेंगे तो देखिएगा नाम मात्र की कार्यपालिका और वास्तविक कार्यपालिका। मैंने पिछली वीडियो में जब राष्ट्रपति की बात की थी तब आपको बताया था कि अपने जो केंद्र सरकार में होती है वो भी दो तरीके की कार्यपालिका होती है, एक नाम मात्र की कार्यपालिका होती है और एक कैसी होती है, वास्तविक कार्यपालिका होती है। तो नाम मात्र की कार्यपालिका में कौन होता है, वहां पर होता है राष्ट्रपति, लेकिन यहाँ कौन होगा, राज्यपाल। आपको ज़्यादा कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। इसी तरीके वास्तविक कार्यपालिका में वहां पर कौन होता है, प्रधानमंत्री। यहाँ पर कौन है, मुख्यमंत्री। वहां मंत्रिपरिषद होती है तो यहाँ पर भी मंत्रिपरिषद है। तो आपको यहाँ पर भी ज़्यादा कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है और ज़्यादा कंफ्यूज होने की भी ज़रूरत नहीं है। उसके बाद गाइस अनुच्छेद एक सौ पचपन क्या कहता है, अनुच्छेद एक सौ पचपन कहता है राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा संघ की सलाह पर की जाएगी। मतलब जो संघ सरकार है वो राज्यपाल की एक लिस्ट देगी कि यहाँ के राज्यपाल जो होंगे वो ये होंगे, और उसके बाद राष्ट्रपति क्या करेंगे, उस पर अपना अनुमोदन कर देंगे। ठीक है गाइस, तो इस तरीके राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, लेकिन संघ की सलाह पर। अगर आपको संघ की सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा ऑप्शन नहीं दिया है तो आप राष्ट्रपति पर ही टिक करेंगे, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद गाइस अनुच्छेद एक सौ छप्पन, अनुच्छेद एक सौ छप्पन क्या कहता है, पदावधि राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत। अगर राष्ट्रपति चाहे तो राज्यपाल के कार्यकाल को और बढ़ा सकते हैं, अगर वो चाहें तो नहीं बढ़ा सकते। ठीक है, उसके बाद गाइस अनुच्छेद एक सौ साठ, अनुच्छेद एक सौ साठ क्या कहता है, आकस्मिक परिस्थिति में राज्यपाल के कार्य। सपोज कीजिए कहीं पर राष्ट्रपति शासन लगाना है या कुछ और, कहीं के मुख्यमंत्री का निधन हो जाता है तो क्या करना है। तो बहुत सारी ऐसी परिस्थितियां हैं जिनमें राज्यपाल के कार्यों के बारे में अनुच्छेद एक सौ साठ कहता है। उसके बाद अनुच्छेद एक सौ इकसठ है। अनुच्छेद एक सौ इकसठ में क्या है, क्षमा अथवा निलंबन आदि की शक्ति। ठीक है गाइज, ये भी ध्यान रखना है आपको। उसके बाद अनुच्छेद एक सौ तिरसठ, अनुच्छेद एक सौ तिरसठ क्या कहता है, मंत्रिपरिषद द्वारा राज्यपाल को सलाह एवं सहयोग देना। तो ये देखिएगा, ये आपका उसमें भी था, यहाँ पर भी है, मंत्रिपरिषद द्वारा राज्यपाल को सलाह एवं सहयोग दिया जाता है। इसी तरीके से वहाँ पर भी मंत्रिपरिषद द्वारा क्या किया जाता है, राष्ट्रपति को सलाह एवं सहयोग दिया जाता है। उसके बाद अनुच्छेद एक सौ पैंसठ, अनुच्छेद एक सौ पैंसठ क्या है, महाधिवक्ता। ठीक है गाइज, वहाँ पर क्या था, महान्यायवादी। उसके बाद देखिएगा विधानमंडल की बात करें तो विधानमंडल किस में आता है, अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में आता है, विधान परिषद एक सौ उनहत्तर में आता है और विधानसभा एक सौ सत्तर में आती है। आपको ये ध्यान रखना है। ठीक है गाइज, ये आपको अच्छे से पढ़ना है कि कौन सा क्या किस में आता है। देखिए वहां पर क्या रहता है, वहां पर रहता है उनासी, अस्सी, इक्यासी, यहाँ पर कितना है एक सौ अड़सठ, एक सौ उनहत्तर और एक सौ सत्तर। उसके बाद आते हैं अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर में। अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर क्या कहता है? विधान परिषद सदस्यों का निर्वाचन। तो विधान परिषद सदस्य जो होते हैं उनका निर्वाचन किस तरीके से होगा, ये बात होती है। उसके बाद अनुच्छेद एक सौ बहत्तर, अनुच्छेद एक सौ बहत्तर क्या है? विधान परिषद को भंग नहीं किया जा सकता। वहां पर क्या किया जाता है? राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता। तो दोनों को रिलेट हो गए। उसके बाद गाइस देखते हैं हम यहाँ पर अनुच्छेद एक सौ पचहत्तर। अनुच्छेद एक सौ पचहत्तर क्या कहता है? अनुच्छेद एक सौ पचहत्तर कहता है राज्यपाल को अभिभाषण का अधिकार होगा, तो वहां पर भी राष्ट्रपति को अभिभाषण का अधिकार होता है। अनुच्छेद दो सौ तेरह राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति है, वहां पर राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति होती है। उसके बाद अनुच्छेद दो सौ चौदह क्या कहता है? देखिए यहाँ पर मैंने कुछ इंपॉर्टेंट्स अनुच्छेद ही लिखे हैं, सारे अनुच्छेद नहीं लिखे हैं, क्योंकि सारे अनुच्छेद लिखेंगे तो आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही अच्छे अनुच्छेद लिखे हुए हैं जो भी यहाँ पर हैं, तो आपको ये ध्यान रखना है जितने भी अनुच्छेद लिखे हैं सबके सब मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं और आपको सबको पढ़कर एग्जाम में जाना है, बिना पढ़े आपको नहीं जाना है। ऐसे समझ लीजिए कोई भी अनुच्छेद यहाँ से पूछा जा सकता है, सभी इंपॉर्टेंट है, कोई ऐसा नहीं है जो इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद गाइस देखते हैं अनुच्छेद दो सौ चौदह क्या कहता है? राज्यों के लिए उच्च न्यायालय की व्यवस्था। ठीक, अनुच्छेद दो सौ इकतीस कहता है दो या दो से अधिक राज्यों में एक ही उच्च न्यायालय, मतलब दो या दो से अधिक राज्यों का एक ही उच्च न्यायालय बना दिया जाए। ठीक है, ये अनुच्छेद दो सौ इकतीस में है, ऐसा नहीं है कि सबके उच्च न्यायालय अलग अलग होंगे। उसके बाद गाए जाते हैं अनुच्छेद दो सौ तैंतीस में। अनुच्छेद दो सौ तैंतीस क्या कहता है? जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करेगा? राज्यपाल करेगा, ये ध्यान रखना है। अनुच्छेद दो सौ तैंतीस के अंतर्गत जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करेगा? राज्यपाल करेगा, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद गाइस राज्यपाल द्वारा जनजातीय कल्याण मंत्री की नियुक्ति वाले राज्य, देखिए यहां से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट शुरू होते हैं। ठीक है, राज्यपाल द्वारा जनजातीय कल्याण मंत्री की नियुक्ति वाले राज्य, देखिए कुछ राज्यों में जहां पर जनजाति ज्यादा होती हैं वहां पर राज्यपाल को अधिकार होता है कि वो एक जनजातीय कल्याण मंत्री की नियुक्ति कर सकते हैं। तो वो राज्य हैं, देखिए झारखंड है, छत्तीसगढ़ है, मध्य प्रदेश है और ओडिशा है। तो ये चार राज्य ऐसे हैं जहां पर राज्यपाल द्वारा जनजातीय कल्याण मंत्री की नियुक्ति की जाती है। ये आपको विशेष तौर पर ध्यान रखना है और चारों राज्यों के नाम भी अच्छे से पढ़ लेना है, जिससे आपको क्वेश्चन अगर यहाँ से पूछा जाता है कोई भी एमसीक्यू तो आराम से सॉल्व कर पाएँ। उसके बाद गाइस राज्यपाल के वेतन और भत्ते दिए जाते हैं, ये कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये दिए जाते हैं संचित निधि से, आपको ये ध्यान रखना है। उसके बाद राज्यपाल का वेतन कितना है, तो राज्यपाल का वेतन है तीन लाख पचास हजार रुपये। भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? सरोजिनी नायडू थी, ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है। और ये पहली राज्य, पहली महिला राज्यपाल थी और यूपी की राज्यपाल बनी थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद राज्य विधानसभाओं के निर्वाचन का संचालन कौन करता है? तो राज्य के विधानसभाओं का जो चुनाव होता है उसे कौन करता है? उसे करता है भारत का निर्वाचन आयोग।
उसके बाद है विधानसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे देगा? तो विधानसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे देगा? उपाध्यक्ष को देगा, ये ध्यान रखना है। उसके बाद प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी सुचेता कृपलानी। ये भी उत्तर प्रदेश में ही पहली महिला मुख्यमंत्री जो बनी वो उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री बनी, ठीक है। और पूरे देश की भी पहली महिला मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी ही थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद गाइज समान नागरिक संहिता पर इस समय बहुत ज़्यादा चर्चा चल रही है। तो गाइज यहाँ पर देखिएगा समान नागरिक संहिता मतलब यूनिफॉर्म सिविल कोड जो है वे एकमात्र राज्य ऐसा है जहाँ पर लागू है और वो राज्य है हमारा गोवा। तो ये ध्यान रखना है आपको गाइज। तो देखिएगा गाइज आपको अच्छे से ये फैक्ट समझ में आए होंगे कि हमारे जो शासन व्यवस्था है वो किस तरीके से चल रही है। इन्हें अच्छे से आप देख लीजिएगा। शासन व्यवस्था को भारतीय कानून ने दो तरीके से बांटा है, एक संघ में और दूसरा राज्य में। संघ जो है वो भाग पाँच में आता है और राज्य जो आता है वो भाग छः में आता है। अनुच्छेद बावन से एक सौ इक्यावन तक राज्य मतलब संघ है और अनुच्छेद एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस तक क्या है, राज्य से संबंधित है। कार्यपालिकाओं को तीन तरीके तीन भागों में बांटा गया है, संघ की कार्यपालिका को भी और राज्य की कार्यपालिका को भी, जो कि मैंने अच्छे से आपको समझा दिया और I think यहाँ पर आपका कोई डाउट नहीं होगा, अच्छे से समझ में आ गया होगा। उसके बाद राज्य का विधानमंडल की बात करें तो राज्य का विधानमंडल को भी हमने कोरिलेट किया है किससे, संघ से, तो ये भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। और ये कुछ अनुच्छेद हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट अनुच्छेद हैं और इन्हें आपको अच्छे से पढ़ लेना है। तो गाइज I think आपको शासन व्यवस्था अच्छे से समझ में आ गई होगी। चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक कमेंट ज़रूर कर दें। और आगे हमें किस तरीके की वीडियो बनानी चाहिए या किस पर वीडियो बनाएं जिससे आपको परीक्षा की दृष्टि से परीक्षा में फ़ायदा मिले। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद।